जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। आपका स्वागत है भुपेंद्र जय भारत यूट्यूब चैनल में। video को अंत तक जरूर देखें, लाइक व सब्सक्राइब करना न भूलें। इस video में हम बात करेंगे गुरु हरगोबिंद जी के बारे में, जो कि सिखों के छठे गुरु थे। उनका जन्म 19 जून 1595 में गुरु की वडाली, अमृतसर, पंजाब सूबा, मुगल साम्राज्य में हुआ था। व उनकी पुण्यतिथि 28 फरवरी 1644 है। उनकी मृत्यु कीरतपुर साहिब में हुई थी, जो कि उस वक्त Bharat में था। वे छठे बादशाह उपनाम के नाम से प्रसिद्ध थे। उन्होंने अकाल तखत का निर्माण किया था। वे युद्ध में शामिल होने वाले पहले गुरु थे। उन्होंने सिखों को युद्ध कलाएं सीखने और सैन्य परीक्षण के लिए प्रेरित किया। उन्होंने मीरी पीरी की स्थापना की थी। गुरु हरगोबिंद जी ने कई लड़ाइयों में हिस्सा लिया, जिसमें रोहिला की लड़ाई, करतारपुर की लड़ाई, अमृतसर की लड़ाई 1634 में, हरगोबिंदपुर की लड़ाई, गुरुसर की लड़ाई, कीरतपुर की लड़ाई प्रमुख हैं। उन्होंने कीरतपुर साहिब की स्थापना की थी। उनका विवाह माता नानकी, माता महादेवी और माता दामोदरी जी के साथ हुआ था। उनके बच्चों के नाम बाबा गुरदिता, बाबा सूरजमल, बाबा अनी राय, बाबा अटल राय, गुरु तेग बहादुर और बीबी बीरो थे। उनके माता-पिता गुरु अर्जन देव जी व माता गंगा जी थे। गुरु हरगोबिंद सिखों के छठें गुरु थे। साहिब की सिख इतिहास में गुरु अर्जुन देव जी के सुपुत्र गुरु हरगोबिंद साहिब की दलभंजन योद्धा कहकर प्रशंसा की गई है। गुरु हरगोबिंद साहिब की शिक्षा दीक्षा महान विद्वान भाई गुरदास की देखरेख में हुई। गुरु जी को बराबर बाबा बुड्ढा जी का भी आशीर्वाद प्राप्त रहा। छठे गुरु ने सिख धर्म, संस्कृति एवं इसकी आचार संहिता में अनेक ऐसे परिवर्तनों को अपनी आंखों से देखा जिनके कारण सिक्खी का महान बूटा अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था। विरासत के इस महान पौधे को गुरु हरगोबिंद साहिब ने अपनी दिव्यदृष्टि से सुरक्षा प्रदान की तथा उसे फलने फूलने का अवसर भी दिया। अपने पिता श्री गुरु अर्जुन देव की शहीदी के आदर्श को उन्होंने न केवल अपने जीवन का उद्देश्य माना, बल्कि उनके द्वारा जो महान कार्य प्रारंभ किए गए थे उन्हें सफलतापूर्वक संपूर्ण करने के लिए आजीवन अपनी प्रतिबद्धता भी दिखलाई। बदलते हुए हालातों के मुताबिक गुरु हरगोबिंद साहिब ने शस्त्र एवं शास्त्र की शिक्षा भी ग्रहण की। वह महान योद्धा भी थे। विभिन्न प्रकार के शस्त्र चलाने का उन्हें अद्भुत अभ्यास था। गुरु हरगोबिंद साहिब का चिंतन भी क्रांतिकारी था। वह चाहते थे कि सिख कौम शांति, भक्ति एवं धर्म के साथ साथ अत्याचार एवं जुल्म का मुकाबला करने के लिए भी सशक्त बने।
वह अध्यात्म चिंतन को दर्शन की नई भंगिमाओं से जोड़ना चाहते थे। गुरु गद्दी संभालते ही उन्होंने मीरी एवं पीरी की दो तलवारें ग्रहण की। मीरी और पीरी की दोनों तलवारें उन्हें बाबा बुड्ढा जी ने पहनाई। यहीं से सिख इतिहास एक नया मोड़ लेता है। गुरु हरगोबिंद साहिब मीरी पीरी के संकल्प के साथ सिख दर्शन की चेतना को नए अध्यात्म दर्शन के साथ जोड़ देते हैं। इस प्रक्रिया में राजनीति और धर्म एक दूसरे के पूरक बने। गुरु जी की प्रेरणा से श्री अकाल तख्त साहिब का भी भव्य अस्तित्व निर्मित हुआ। देश के विभिन्न भागों की संगत ने गुरु जी को भेंट स्वरूप शस्त्र एवं घोड़े देने प्रारंभ किए। अकाल तख्त पर कवि और ढाडियों ने गुरुयश व वीर योद्धाओं की गाथाएं गानी प्रारंभ की। लोगों में मुगल सल्तनत के प्रति विद्रोह जागृत होने लगा। गुरु हरगोबिंद साहिब नानक राज स्थापित करने में सफलता की ओर बढ़ने लगे। जहांगीर ने गुरु हरगोबिंद साहिब को ग्वालियर के किले में बंदी बना लिया। इस किले में और भी कई राजा जो मुगल सल्तनत के विरोधी थे, पहले से ही कारावास भोग रहे थे। गुरु हरगोबिंद साहिब लगभग तीन वर्ष ग्वालियर के किले में बंदी रहे। महान सूफी फकीर मियां मीर गुरु घर के श्रद्धालु थे। जहांगीर की पत्नी नूरजहां मियां मीर की सेविका थी। इन लोगों ने भी जहांगीर को गुरु जी की महानता और प्रतिभा से परिचित करवाया। बाबा बुड्ढा व भाई गुरदास ने भी गुरु साहिब को बंदी बनाने का विरोध किया। जहांगीर ने केवल गुरु जी को ही ग्वालियर के किले से आज़ाद नहीं किया, बल्कि उन्हें यह स्वतंत्रता भी दी कि वे बावन राजाओं को भी अपने साथ लेकर जा सकते हैं। इसीलिए सिख इतिहास में गुरु जी को बंदी छोड़दाता कहा जाता है। ग्वालियर में इस घटना का साक्षी गुरुद्वारा दाता बंदी छोड़ है। अपने जीवन मूल्यों पर दृढ़ रहते गुरुजी ने शाहजहां के साथ चार बार टक्कर ली। वे युद्ध के दौरान सदैव शांत, अभय एवं अडोल रहते थे। उनके पास इतनी बड़ी सैन्य शक्ति थी कि मुगल सिपाही प्राय भयभीत रहते थे। गुरुजी ने मुगल सेना को कई बार कड़ी पराजय दी। गुरु हरगोबिंद साहिब ने अपने व्यक्तित्व और कृतित्व से एक ऐसी अदम्य लहर पैदा की जिसने आगे चलकर सिख संगत में भक्ति और शक्ति की नई चेतना पैदा की। गुरु जी ने अपनी सूझबूझ से गुरु घर के श्रद्धालुओं को सुगठित भी किया और सिख समाज को नई दिशा भी प्रदान की। अकाल तख्त साहिब सिख समाज के लिए ऐसी सर्वोच्च संस्था के रूप में उभरा जिसने भविष्य में सिख शक्ति को केंद्रित किया तथा उसे अलग सामाजिक और ऐतिहासिक पहचान प्रदान की। इसका श्रेय गुरु हरगोबिंद साहिब को ही जाता है।
गुरु हरगोबिंद साहिब जी बहुत परोपकारी योद्धा थे। उनका जीवन दर्शन जनसाधारण के कल्याण से जुड़ा हुआ था। यही कारण है कि उनके समय में गुरमति दर्शन राष्ट्र के कोने-कोने तक पहुंचा। श्री गुरु ग्रंथ साहिब के महान संदेश ने गुरु परंपरा के उन कार्यों को भी प्रकाशमान बनाया जिसके कारण भविष्य में मानवता का महाकल्याण होने जा रहा था। गुरु जी के इन अथक प्रयत्नों के कारण सिख परंपरा नया रूप भी ले रही थी तथा अपनी विरासत की गरिमा को पुनः नए संदर्भों में परिभाषित भी कर रही थी। गुरु हरगोबिंद साहिब की चिंतन की दिशा को नए व्यावहारिक अर्थ दे रहे थे। वास्तव में यह उनकी आभा और शक्ति का प्रभाव था। गुरु जी के व्यक्तित्व और कृतित्व का गहरा प्रभाव पूरे परिवेश पर भी पड़ने लगा था। गुरु हरगोबिंद साहिब जी ने अपनी सारी शक्ति हरमंदिर साहिब व अकाल तख्त साहिब के आदर्श स्थापित करने में लगाई। गुरु हरगोबिंद साहिब प्राय पंजाब से बाहर भी सिख धर्म के प्रचार हेतु अपने शिष्यों को भेजा करते थे। गुरु हरगोबिंद साहिब ने सिख जीवन दर्शन को समसामयिक समस्याओं से केवल जोड़ा ही नहीं, बल्कि एक ऐसी जीवन दृष्टि का निर्माण भी किया जो गौरवपूर्ण समाधानों की संभावना को भी उजागर करता था। सिख लहर को प्रभावशाली बनाने में गुरु जी का अद्वितीय योगदान रहा। गुरु जी कीरतपुर साहिब में ज्योति जोत समाये। गुरुद्वारा पातालपुरी गुरु जी की याद में आज भी हजारों व्यक्तियों को शांति का संदेश देता है। भाई गुरुदास ने गुरु हरगोबिंद साहिब की गौरव गाथा का इन शब्दों में उल्लेख किया है। पंच प्याले पंजपीर छटमपीर बैठा गुर भारी, अर्जुन काया पलट के मूरत हरगोबिंद सवारी। चली पीढ़ी सोढ़ियान रूप दिखावन वारोवारी, दल भंजन गुर सूरमा वडयोद्धा बहुपरोपकारी सिखों के दस गुरु हैं। गुरु हरगोबिंद साहिब जी जब कश्मीर की यात्रा पर थे तब उनकी मुलाकात माता भागभरी से हुई थी, जिन्होंने पहली मुलाकात पर उनसे पूछा कि क्या आप गुरु नानक देव जी हैं, क्योंकि उन्होंने गुरु नानक देव जी को नहीं देखा था। उन्होंने गुरु नानक देव जी के लिए एक बड़ा सा चोला, एक पहनने का वस्त्र बनाया था जिसमें बावन कलियां थी। ये चोला उन्होंने उनके बारे में सुनकर कि उनका शरीर थोड़ा भारी है, ये वस्त्र थोड़ा बड़ा बनाया था। माता की भावनाओं को देखते हुए गुरु साहिब ने ये चोला उनसे लेकर पहन लिया। गुरु साहिब जब ग्वालियर के किले से मुक्त किए गए तो उन्होंने यही चोला पहन रखा था जिसकी बावन कलियों को पकड़कर किले की जेल में बंद सारे बावन राजा एक एक कर बाहर आ गए। तभी से गुरु हरगोबिंद साहिब जी दाता बंदी छोड़ कहलाए।
भगवद गीता के सभी 1 से 18 अध्याय सुनने के लिए spoken English, basic computer, computer Windows, special days, त्योहार, अवकाश, जनरल नॉलेज, सुविचार व समाज कल्याण के लिए सभी सिख गुरुओं द्वारा दिए गए बलिदान इत्यादि के बारे में जानने के लिए भुपेंद्र जय भारत यूट्यूब चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें। इस video के देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय।